किचेन और घर के कुछ काम ऐसे होते हैं जिनको अगर हम सही तरीके से ना करें तो काफे जादा मुश्किल हो जाती है तो आज का वीडियो है बहुत ही खास वीडियो को पूरा देखिएगा अगर पसंद आये तो दोस्तों के साथ जादा से जादा शेयर कर दीजिएगा और च उपर जिप लॉक लगा होता है तो मैंने इसको जब उपन किया तो क्या हुआ कि इसका जिप लॉक खराब हो गया अब हम इसको या तो किसी कंटेनर में रखें अगर इसमें ही हमें रखना है तो इसका जिप लॉक तो खराब हो गया हम कैसे इसमें रखें तो हमें क्या करना है हमें एक सीजर ले लेना है और सीजर की हेल्प से जो यह उपर वाला पार्ट है ना इसको हमें कट करना है तो इस तरीके से देखिए हमने कट कर लिया है अब हमें पैकेट को फोल्ड कर देना है और यह जो एक्स्ट्रा पार्ट है इसको भी हमें हटा देना है फोल्ड करने क अपने next tip की तरफ next tip हमारा इस तरह के कढ़ाई को लेकर है जब भी हम किसी चीज को कढ़ाई में बेग करते हैं तो इस तरह के stand को रखते हैं और नीचे नमक या फिर पानी डालते हैं अगर ये stand नहीं है तो आप कैसे किसी चीज को बेग करोगे तो वो मैं आपको तरीका बताने वाली हूँ तो आपको क्या करना है स्पून ले लेने हैं ये स्पून हम सभी के घर में होते हैं और इनको हमें क्या करना है इस तरीके से जो कढ़ाई का तली है इसमें हमें लगा देना है इस तरीके से चारो तरफ फैला के लगाना है और इस तरीके से लगाने के बाद आप इस पे जो भी अपना बैटर रखना चाहोगे आराम से आ जायेगा अगर स्टैंड नहीं है तो इस तरीके से आप रख सकते तो दिखें मैं आपको प्लेट रख के दिखा रही हूँ तो जब भी आपको नेक्स टाइम बेग करना है कुछ भी कढ़ाई में तो आप इस टिप को फालो करके आराम से कर सकते हो तो ये टिप आप तभी फोलो कीजिएगा जब आपके पास इस्टैंड ना हो तो आई होप आपको ये टिप पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो एक लाइक दरूर कर दीजिएगा मेरा अगला टिप है मसालों को लेकर तो यहाँ पर मैंने कश्मेरी मिर्च ली है और कश्मेरी मिर्च हम बहुती कम यूज़ करते हैं और बहुती जल्दी खराब होती है इसके उपर जो आप ये स्लिप देख रहा है ये मैंने इसकी एक्सपारी डेट लगा रखी है अगर आपको इसका वीडियो चाहिए तो आप चैनल पर जाके देख सकते हो मैंने अल्रेडी अपलोड कर रखा है तो हम बात करने वाले हैं कि इसको हम खराब होने से कैसे बचाएं तो इसके लिए आपको क्या करना है कोई भी कोकिंग ओयल ले लेना है और इस तरीके से स्पून में लेंगे तो इसको मिक्स करना बहुत आसान हो जाता है इस ओयल को हमें इसके अंदर डाल देना है और अच्छे से हमें इसको मिक्स करना है नीचे तक ताकि पूरे मसाले में अच्छे से ओयल जो है मिक्स हो जाए इस तरीके से जब आप किसी भी मसाले में oil को डाल के रखोगे ना तो बिल्कुल भी ये खराब नहीं होगा काफी लंबे समय तक चल जाएगा बस आपको इसकी expiry date ध्यान देनी है तो healthy powder या फिर धनिया powder आप किसी में भी इसको follow कर सकते हो तो चलते हैं अपने next tip की तरफ next है हमारा सुई में धागा डालने को लेकर तो कभी-कभी हमें सुई में धागा डालना होता है और बड़ी सुई में तो आराम से पड़ जाता है लेकिन जब छोटी सुई में धागा डालने की बारी आती है ना बहुत ही मुश्किल हो जाता है और हमारा काफी सारा समय वेस्ट हो जाता है तो इसके लिए मैंने अल्रेडी चैनल पे वीडियो अप्लोड कर रखा है उसमें मैंने डिफरेंट तरीके से बताया है अगर आपको देखना है तो आप चैनल पे जाके देख सकते हो तो आज मैं ब यहाडू का सीख ले लेना है और इसका एक पतला सा सीख हमें निकाल लेना है और इसको अच्छे से साफ कर देना है इस तरीके से और u-shape में इसे मोड देना है इस तरीके से जब आप करोगे तो यह तूटता नहीं है बीस से और बड़ी आजा you shape बनके ready हो जाता है और नीचे तो आप जब ध्यान से देखोगे तभी आपको समझ आएगा और इस तरीके से हमें रखना है दूसरे कोईन को इसके उपर और बीच में हमें ज़ाडू की सीक को रख लेना है यू शेप में मोड कर और इसके बाद जो यह सेलो टेप है ना इससे हमें अच्छे से इसको सेट कर गया है तो इसको हमें इस तरीके से दबा देना है थोड़ा सा ताकि यह थोड़ा सा पतला हो जाए सुई के अंदर आ सके तो अब हमें पहले धागा नहीं लेना है पहले हमें लेना है सुई तो आप देख सकते हो कि कितना छोटा सुई है अच्छे से उठाने से भी नहीं आ तो इस तरीके से डालने के बाद आप हमें धागा लेना है और इस धागे को हमें जाडू के सीक में डालना है जो हमने यूशिप में बनाया है इसके बीच में हमें डालना है इस तरीके से आराम से हो जाता है और डालने के बाद इसको इस तरीके से डबल कर देना है और अब हम अराम से पढ़ गया है और देखी कितनी जल्दी हमारा धागा छोटी से छोटी सुई में पढ़ जाता है तो इस टिप को आप फॉलो करके देखिएगा और फिर मुझे कमेंट करके बताएगा कि आपको यह टिप कैसा लगा है आप चाहें तो इसको बना के भी रख सकते हो या अगला टिप है कूकर की लिड को लेकर तो यहां पर कोई भी चीज आप ले सकते हो जिसमें इस तरीके का स्क्रू लगा होता है जो लूज हो जाता है और उसको टाइट करने के लिए हमें पेजकस की जरूरत पड़ती है और इन केस हमें अगर पेजकस नहीं मिल रहा है या या पर इसके साइज का नहीं है तो हम क्या करेंगे उस केस में हमें यूज करना है स्पून इस त değ हीर जो स्पून होता है इस के पीछी के साइड से हमारा हम से किसी भी पेज़को को टाइड कर सकते हैंкивयों डिखी यह यहां पर हमें अपको कर के दिखा रही हूँ। आपको सही से नहीं लगता है ना तो बहुती गुसा आता है तो कैसे हम nail paint को लगाएं कि बिल्कुल भी खराब ना हो और सही से लग जाए तो इसके लिए आपको oil लेना है यहाँ पर आप किसी भी lip balm का या फिर cream का भी use कर सकते हो और इसको हमें अपने nails के side side लगाना है nail पे हमें नहीं लगाना है side side ही लगाना है क्योंकि nail पे अगर लगेगा तो nail polish set नहीं होगी अच्छे से और इस तरीके से लगाने के बाद आप आराम से nail paint को लगा लीजिए और लगाने के बाद जब यह अच्छे से सूख जाए ना तो जो एक्स्ट्रा इधर दर निकल जाती है nail paint वो हमें किसी भी cotton से या फिर ear buds से clean कर देना है अगर आप ear buds से करोगे ना तो ज़्यादा अच्छे से हो जाता है और जो यह इसका extra oil है ना यह भी हमें cotton की help से बढ़िया से साफ कर देना है तो इस तरीके से बहुती बढ़िया तरीके से nail paint जो है लग जाता है और काफी कम समय में तो जब भी आपको nail paint का use करना हो ना तो इसी tip को follow किजिएगा बहुती बढ़िया tip है तो friends आज का वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताईएगा अगर अच्छा लगा है तो दोस्तों के साथ जादा से जादा शेयर कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हो तो subscribe कर दीजिएगा बेल आइकन को on कर दीजिएगा ताकि मेरे अगले वीडियो को notification आप तक सबसे पहले पहुन सके इ यूस्फुल वीडियो देखने के लिए लिंक मैंने description box में दे दिया है आप वहां से देख सकते हो तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए bye bye